मेरा जो मानना है, मेरा पर्सनली जो मानना है, वीज़ा अगर आपका प्रायोरिटी में लगा हुआ है, सुपर प्रायोरिटी में लगा हो या आपका स्टैंडर्ड में लगा हो, ऐसी चीज आपके एप्लीकेशन में ना निकले जो उनको लगे कि हाँ ये जो है वैलिड नहीं है, जिस दो या तीन परसेंट जो है रिजेक्शन के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो अगर आप भी जो है uk visa का वेट कर रहे हैं और आपको भी जो है लगता है कि बाकी लोगों के तरीके से जो है आपका भी वीज़ा डिले हो रहा है, सो मैं आपको बता देता हूँ कि इस टॉपिक में हम पूरा का पूरा डिस्कस करेंगे, रीज़न समझेंगे कि क्या रीज़न है uk visa का डिले होने का, और प्लस जो है इस टाइम कितना टाइम लग रहा है, कि, लोगों के पास कितने टाइम में वीज़ा आ रहा है, inside the UK, outside the UK, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इसमें, ठीक है फ्रेंड्स। सो मैं बता देता हूँ कि जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हुए हैं, मेरा नाम है सौरभ और मैं यूके में रहता हूँ और मैं जो है सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस स्टूडेंट से रिलेटेड, वर्क वीज़ा से रिलेटेड, टूरिस्ट से रिलेटेड जो है वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो डू सब्सक्राइब माई चैनल, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है फ्रेंड्स। सो सबसे पहले समझते हैं कि हमारा जो uk visa जो है डिले क्यों होता है, क्या रीज़न है कि हमारा जो वीज़ा जो है वो डिले होता है। सो, मैंने ऑलरेडी जो है टॉप टेन डिले रीजंस का जो है एक वीडियो बनाया हुआ है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन पर डालूंगा, जाके साथ में देख लेना कि जो है टॉप टेन रीजन मैंने क्या बताया हुआ है। लेकिन मैं फिर भी जो है एक बार जो है आप लोगों को बता देता हूँ कि रीज़न क्या होते हैं, मेन रीज़न क्या होते हैं। देखो, सबसे पहला रीज़न जो आता है, अगर आपका जो एप्लीकेशन है, अगर एप्लीकेशन में जो है सफिशिएंट आपने जो इन्फॉर्मेशन डाली है वो सेटिस्फाइड नहीं कर रही है आपके वीज़ा के अकॉर्डिंगली, तो आपका वीज़ा जो है होल्ड पे जाता है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि अगर वीज़ा जो है बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट अचानक से आ जाती है तो वीज़ा डिले होता है, ठीक है। और तीसरा रीज़न है कि अगर मान लीजिए कि आपका कोई फर्दर एविडेंस उनको चाहिए है, मान लीजिए कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट चाहिए है, या आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड उनको जो है वेरीफाई करना है, या आपके डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी करनी है, वो सारी चीज़ें जो है अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में या आपके एप्लीकेशन में मिलती हैं तो वीज़ा डिले होता है। बाकी डिटेल्ड वीडियो जो है आप लोग आराम से देख लीजिएगा। बाकी मैं आगे बढ़ता हूँ, इसमें बताता हूँ कि इस टाइम जो वीज़ा जो आ रहा है वो कितने टाइम में आ रहा है। देखिए, अगर आप यूके होम ऑफिस की बात को अगर आप मानते हैं, अगर आप देखते हैं तो उसमें होम ऑफिस में लिखा हुआ है कि भले ही आपका वीज़ा स्टूडेंट वीज़ा हो, वर्क वीज़ा हो, हेल्थ एंड केयर वीज़ा हो, कोई भी वीज़ा हो, वो थ्री वीक्स लेता है। मैं स्टैंडर्ड की बात कर रहा हूँ अभी, ठीक है। प्रायोरिटी में जाते हैं तो आपको 500 पाउंड एक्स्ट्रा पे करके जो है आपका वीज़ा जो है एक हफ्ते में आ जाता है, ठीक है। लेकिन मेरा जो मानना है, मेरा पर्सनली जो मानना है, वीज़ा अगर आपका प्रायोरिटी में लगा हुआ है, सुपर प्रायोरिटी में लगा हो या आपका स्टैंडर्ड में लगा हो, अगर आपके डॉक्यूमेंट्स कंफर्म नहीं है कि मतलब आपके डॉक्यूमेंट्स बिल्कुल सही नहीं है, तो डजेंट मैटर कि जो है आपका वीज़ा किस कैटेगरी में फॉल कर रहा है, सुपर प्रायोरिटी में फॉल कर रहा है, प्रायोरिटी में फॉल कर रहा है, कोई मायने नहीं रखता, आपका टाइम लगेगा ही लगेगा। सो, सबसे पहले तो ये बात है कि आपके डॉक्यूमेंट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके डॉक्यूमेंट सबसे ज़्यादा सही होने चाहिए।
ठीक है। सिर्फ वर्क वीज़ा सॉरी सिर्फ फैमिली वीज़ा के अलावा बाकी सारे जो यूके होम ऑफिस कहता है कि सिर्फ तीन वीक में जो आपका वीज़ा दे देते हैं, ठीक है। सिर्फ फैमिली वीज़ा में जो है ट्वेंटी फोर वीक्स का टाइम लिखा हुआ है उसमें यूकेवीआई की वेबसाइट पे, ठीक है फ्रेंड्स। सो अगर मैं आपकी अगर मैं अभी की बात कर रहा हूँ, मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं जो लोग दो महीने तीन महीने से भी वेट करना है, ठीक है, उनका वीज़ा अभी तक नहीं आया, प्लस उनके पास straight forward non straight forward की मेल्स आ रही हैं, ठीक है। देखिए नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको वेट करना है। बस आप क्रॉस फिंगर रख के रखिएगा कि कोई भी ऐसी चीज आपके एप्लीकेशन में ना निकले जो उनको लगे कि हाँ ये जो है वैलिड नहीं है, जिसकी वजह से जो है आपका या फिर तो इंटरव्यू कंडक्ट कराएंगे या फिर वो आपको जो है डिले में डाल देंगे, आपका लिंगर ऑन हो जाएगा। तो आपका नेक्स्ट स्टेप जो कहता है वो नेक्स्ट स्टेप ये कहता है कि आपको अगर वीज़ा अपना ट्रैक करना है तो मैंने उसके लिए भी वीडियो डाला हुआ है, आप जाके अपना वीज़ा जो है कैसे ट्रैक करना है उसको आप आराम से देख लीजिएगा। मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन पर डाल दूंगा, नहीं तो यहाँ पर जाके आप क्लिक कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये इन्फॉर्मेशन थी। तीन वीक जो थ्री वीक्स जो है लग रहे हैं नॉर्मल वीज़ा में, बाकी ट्वेंटी फोर वीक्स लग रहे हैं फैमिली वीज़ा में। और अभी ऐसा कुछ चेंजेस नहीं है। मेरे फ्रेंड्स का जो वीज़ा जो है वो भी अभी तक लटका हुआ है, मेन टेक में उसको आना है तो वो भी अभी रुका पड़ा हुआ है, ठीक है। उसका वीज़ा अब जो है डेढ़ महीना शायद हो चुका है अभी तक, ठीक है। डेढ़ महीने पहले उसने स्टैंडर्ड वीज़ा ही अप्लाई किया था, अभी तक उसका वीज़ा नहीं आया, ठीक है फ्रेंड्स। तो घबराने की कोई बात नहीं है, वीज़ा सबका आता है। सिर्फ मैंने जो बताया था कि अपने लास्ट वीडियो में बताया था, सिर्फ जो है दो या तीन परसेंट जो है रिजेक्शन के चांसेस होते हैं, ठीक है। अगर आपको देखना है कि रिजेक्शन क्यों होता है वीज़ा तो इस वीडियो पर आप क्लिक कर दीजिए, नहीं तो सारी इन्फॉर्मेटिव टॉप टेन जो है डिले रीजन इस पर क्लिक करिए। Thank you for watching this video, thank you so much.